जिन व्यक्तियों के दुश्मन बढ़ते जाते हैं, बीमारियां बढ़ती जाती हैं, कलेश बढ़ता जाता है, ईर्ष्या, जेलसी के कारण उनके कामों में रुकावट आ जाती है, इस स्टेज पे इस स्टेज पे पहुंच जाते हैं, अचानक वो काम मना हो जाता है, बड़े बड़े काम हाथ से निकल जाते हैं, फाइनल मीटिंग में सब कुछ खराब हो जाता है। उन व्यक्तियों को बगलामुखी जी की Sadhana करनी चाहिए। घर का वातावरण पूरा आध्यात्मिक बना के रखें और माँ का जो बगलामुखी जी का बीज मंत्र है उसका ज्यादा जाप करें। बीज की शक्ति बहुत बड़ी होती है। एक छोटा सा बीज जो हमें हाथ में पकड़ना भी मुश्किल होए, बहुत बड़ा पेड़ बन जाता है और वो पेड़ हजारों लाखों पेड़ आगे पैदा कर देता है। बीज की शक्ति ऐसी है, ऐसी ही बीज मंत्र की शक्ति है। आप माँ बगलामुखी जी का बीज मंत्र है हलरीम नमः, हलरीम नमः, हलरीम नमः, हलरीम नमः, हलरीम नमः, हलरीम नमः। ऐसा जाप करें, फिर धीरे धीरे जाप करें। जाप करते करते माँ के चरणों में समर्पित हो जाएं।